मैं तो बहुत तटस्थ भाव से, ईमानदारी से एक प्रश्न अपने देश की जनता के सामने आज छोड़कर जाता हूं। अगर उद्धव जी, शरद पवार, शरद पवार जी का पोता, महाराष्ट्र के तमाम मंत्री, पूर्व मुख्यमंत्री, दो दो पूर्व मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस, राणे, बिहार के ऐसे गिन लीजिए नीतीश बाबू से जोड़ के 10-20 लोग, अधिकारी, अगर ये सब लोग उतान नहीं होते, उतान उत्तर प्रदेश के लोग समझते होंगे ग्रामीण क्षेत्र के, उतान नहीं होते तो मीडिया इनसे कैसे बयान दिलवा लेता? और जो लोग ये झूठ यहां बेचना चाहें, ऐसी मंशा रखते हो कि नहीं नहीं देखिए मीडिया बुलवा लेता है, तो उन्हें मैं एक प्रश्न बता देता हूं, उनकी पार्टी का बुलवा के दिखवा दीजिए किसी से। उन्हीं की पार्टी का एक प्रश्न बता देता हूं कि इस पर कोई बाइट दे दे, नहीं देगा। अरे प्रवक्ताओं तक को तो विषय देखकर भेजती है पार्टी, मुख्यमंत्री और मंत्री छोड़ो, कहती ना इस पर कोई नहीं जाएगा। अमिताभ जी, कहीं अखिलेश जी मना कर देते हैं, मायावती जी तो करे टंटा से अलग ही है कि कांग्रेस के भाजपा, कहती नहीं इस पर नहीं, इसमें फंस जाएंगे, नहीं इसमें नहीं बोलेंगे। क्यों? इसमें सारा दोष मीडिया का। जिन्होंने अतिवाद किया मैं उनका पक्ष नहीं ले रहा, मैं आत्मालोचन भी करता हूं, लेकिन मेरा प्रश्न वही है, क्या नीतीश जी को कोई बुलवा सकता है? वो वैसे भी अल्प भाषी है, कम बोलते हैं, कम बोलते हैं, भारतीय राजनीति में कम बोलते हैं। मेरा तो उनसे बहुत लंबा परिचय है, आज का नहीं, जब वो वाजपेयी सरकार में मंत्री थे तब से परिचय। डीजीपी से अभी कोई बड़ी आपराधिक घटना हो जाए, यही मीडिया जिसको आप लोग पानी पी पी के लांछित कर रहे हो, ये डीजीपी के पास जाएगा, किसी सूबे के डीजीपी, वो आपको कोई बड़ी घटना घट जाए, डीजीपी को अगर मुख्यमंत्री ने कह दिया कि, तो डीजीपी के घर के बाहर तीन दिन आप कैमरा लगाए रहो, वो कहेंगे नो कमेंट। क्या ये सच नहीं है?